हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको सिंपल तरीके से blouse ki cutting करना बताएँगे, बहुत ही आसान तरीके से। जैसे कि हैवी size का blouse अगर आप बना रहे हैं तो कम कपड़ा भी है आपके पास, तो किस तरीके से आपको कटिंग करना चाहिए, तो यहाँ पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारा कुछ बताने वाली हूँ। तो देखिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे, जैसे कि ये हमारा बॉर्डर वाला कपड़ा है, तो इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले स्लीव्स का कपड़ा निकालेंगे, क्योंकि बाद में क्या होता है कि अगर बाद में हम स्लीव्स को निकालते हैं तो जैसे कि कपड़ा कम पड़ जाता है तो स्लीव्स हमारी छोटी हो जाती है। तो सबसे पहले हम स्लीव्स का कपड़ा कट करेंगे और बाद में हम फ्रंट पार्ट बैक पार्ट की कटिंग करेंगे, तो उसमें एडजस्टमेंट कर लेंगे हम, लेकिन स्लीव्स हमारी छोटी नहीं होनी चाहिए। तो देखिए, यहाँ पर हमें जितना भी स्लीव्स हमें चाहिए लेंथ, उसमें से हमें एक इंच प्लस कर लेना है, क्योंकि नीचे हमें हाफ इंच फोल्डिंग के लिए चाहिए और ऊपर शोल्डर के लिए भी हाफ इंच चाहिए। तो जितना भी इंच आपका स्लीव्स है उसमें से एक इंच प्लस कर लें। तो देखिए, इस तरीके से हम लाइन खींच के इसको कट कर लेंगे। तो ये हो गया हमारा स्लीव्स का कपड़ा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैं थर्टी सिक्स size के blouse ki cutting करना बता रही हूँ। तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो देखिए, इस तरीके से हम पलट लेंगे इसको, और जैसे कि आप देख सकते हैं अंदर की साइड में सीधा पार्ट हमने रखा है। और अब यहाँ पर देखिए बंद बंद साइड जो है वो हम अपनी तरफ रखेंगे और जो खुला पार्ट है वो हम दूसरी तरफ रख लेंगे। तो अब यहाँ पर हम कटिंग करेंगे। तो देखिए, आपको सिंपली क्या करना है, देखिए जितना भी आपका blouse की लेंथ है उसमें से आपको यहाँ पर एक इंच प्लस करना है, क्योंकि ये जो हमारा बॉर्डर वाला कपड़ा है ना, इसमें हम हम जो है सिर्फ हाफ इंच में हमारा फोल्डिंग हो जाता है और मतलब कि इसमें धागे वगैरह नहीं निकलते हैं। और बाई चांस अगर आपका इस तरीके से है, जैसे कि ये साइड में है, अगर आपका बॉर्डर नहीं है तो इस तरीके से आपका कपड़ा रहेगा। तो अगर आपका कपड़ा इस तरीके से नीचे के साइड में है, कमर के साइड में अगर आपने रखा, तो उसमें आपको जो है एक इंच प्लस करना पड़ेगा तुरपाई के लिए और आधा इंच शोल्डर के लिए, यानी कि डेढ़ इंच प्लस करना पड़ेगा बैक साइड में। तो अगर आपका इस तरीके का कपड़ा है, जैसे कि यहाँ पर बॉर्डर दिया है, तो आपको वो सिंपली एक इंच प्लस करना है। तो आप देखिए यहाँ पर मैं जैसे कि चौदह इंच की लेंथ रख रही हूँ तैयार, तो मैं यहाँ पे एक इंच प्लस करूँगी, तो पंद्रह इंच पर आपको मार्किंग करना है। जैसे कि आप तेरह इंच की लेंथ रखना चाहते हैं तो आप चौदह इंच पर मार्किंग कर सकते हैं।
और उसके बाद में हम यहाँ पर इस तरीके से सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और यहाँ पर हम शोल्डर का निशान लगाएँगे। देखिए जितना भी आपका chest है, जैसे कि मैं थर्टी सिक्स size का बना रही हूँ तो यहाँ पर सिक्स इंच हम ले लेंगे शोल्डर। थर्टी सिक्स और थर्टी एट size के लिए सिक्स इंच शोल्डर लेंगे और जैसे कि बत्तीस size है, चौंतीस size है तो उसमें आपको जो शोल्डर लेना है वो साढ़े पाँच इंच आप ले सकते हैं वहाँ पे। तो अगर आप इस तरीके से blouse ki cutting करेंगे तो आपका शोल्डर भी कभी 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 क्या होता है कि हमारे कंधे गिरते हैं तो आपको इस तरीके से हर size में अलग अलग मेज़रमेंट लेना होता है। तो जैसे कि यहाँ पर मैंने शोल्डर लिया है सिक्स इंच और आर्मोल भी हम सिक्स इंच ले लेंगे यहाँ पर। तो देखिए इस तरीके से हमें यहाँ पर मार्किंग करना है और उसके बाद में हम chest का मेज़रमेंट लगाएँगे। तो अब देखिए जैसे कि थर्टी सिक्स size का ये blouse है तो उसका हमने क्या करना है, थर्टी सिक्स का आधा हो जाएगा अट्ठारह इंच हो जाएगा और अट्ठारह का हाफ हमने कर लेना है तो नाइन इंच पर हो, हो जाएगा। तो यहाँ से हम नाइन इंच पर मार्किंग करेंगे। तो देखिए जैसे कि मैंने आर्मोल का निशान जहाँ से लगाया है वहीं से आपको इंची टेप को रखना है, बिल्कुल उसके जस्ट नीचे से, और बंद साइड के साइड में से आपको रखना है इंची टेप को, बिल्कुल सीधा रखना है आपको इंची टेप। जहाँ से आपने आर्मोल का निशान लगाया जस्ट उसी के नीचे से आपको मार्किंग करना है, ऊपर नीचे नहीं करना है, बिल्कुल जस्ट सामने से। और उसके बाद में हम यहाँ पर मार्किंग कर लेंगे और इसके बाद में देखिए आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा मार्किंग करना है साइड फिटिंग के लिए। अब यहाँ पर हम सीधी लाइन इस तरीके से, आप चाहें तो स्केल से भी खींच सकते हैं, अगर नए हैं तो आप स्केल का यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे भी खींच सकते हैं। और उसके बाद में देखिए आर्मोल के साइड में हम डेढ़ इंच पर मार्किंग करेंगे बैक साइड के लिए। फ्रंट पार्ट में आप पौने एक या एक इंच पर मार्किंग कर सकते हैं। तो अब देखिए यहाँ पर गले की विड्थ हम ले रहे हैं। देखिए जैसे कि नॉर्मली हम क्या करते हैं, गले की विड्थ ढाई इंच रखते हैं, तो यहाँ पर मेरा गले की विड्थ ढाई इंच रख लिया मैंने। और उसके बाद में जो गले की लेंथ हम यहाँ पर रख रहे हैं, जैसे कि आपने ग्यारह इंच रखा है, जैसे कि आपको ग्यारह इंच चाहिए या दस इंच चाहिए, तो जो है आप ये डीप गला हो जाएगा हमारा। तो अगर आप डीप गला बना रहे हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे डोरी नहीं लगाऊँगी, तो अगर आप डोरी नहीं लगाना चाहते हैं तो आप इस तरीके से बनाइए जैसे मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ। तो विड्थ तो हमने नीचे से तीन इंच ले ली, लेकिन यहाँ पर ऊपर जो गहराई है हमारी वो हम ढाई इंच से हाफ इंच कम कर लेंगे, यानी कि दो इंच ले लेंगे गहराई गले की। और तो हमारा गला नहीं उतरेगा। बाई चांस आपका गला सात से आठ इंच है तो फिर आप ढाई इंच की विड्थ ऊपर से गले की रख सकते हैं।
तो फिर आपका गला नहीं उतरेगा बिल्कुल भी। और उससे भी छोटा है, यानी कि चार या पाँच इंच है आपका गला तो फिर आप हाफ़ इंच बढ़ा सकते हैं, यानी कि तीन इंच गले की विड्थ रख सकते हैं। तो अभी देखिए इसका हम बॉक्स बना लेंगे, यानी कि हम ग्यारह इंच पर मार्किंग करेंगे गले की। तो दो इंच ऊपर से विड्थ पे हमने मार्किंग करना है। तो अगर आप इस तरीके से बनाएँगे, इस तरीके से अगर आप गले की कटिंग करेंगे बैक साइड से तो आप जो है क्या मतलब कि ये जैसे कि डेली वेयर का blouse है तो इसमें आप डो, डोरी नहीं लगाएँगे तो भी आपका blouse जो है शोल्डर नहीं गिरेंगे। और अब हम यहाँ पर देखिए फ्रंट पार्ट निकालेंगे तो हमें अच्छे से इसको एडजस्टमेंट करना है, देख लेना है कि किस तरीके से हमारा blouse आ जाएगा। तो जैसे कि हम बेल्ट वाला बना रहे हैं तो हमें इसमें देखिए गले की पाइपिंग भी निकालना है, हाई हुक के लिए पट्टी भी निकाल लेना है। तो आपको देखिए इस तरीके से आप रख रहे हैं तो कम पड़ रहा है यहाँ पे, गले के शोल्डर में कम पड़ रहा है। अगर आप इस तरीके से भी रखते हैं तो भी देखिए यहाँ पर ऊपर के साइड में थोड़ा सा कम पड़ रहा है, लेंथ के साइड से थोड़ा सा कम पड़ रहा है। तो आप जो क्या करिए ना, इस तरीके से आप यहाँ पे रख लीजिए, बिल्कुल खुले वाले पार्ट की तरफ़ से रखना है, बिल्कुल किनारे से रख लीजिए। और उसके बाद में एज इट इज़ यहाँ पर मार्किंग करना है ऊपर की साइड से, और नीचे के साइड से हमें दो इंच एक्स्ट्रा लेना है, क्योंकि देखिए दो इंच एक्स्ट्रा इसलिए लेना है क्योंकि एक इंच हमारा तुरपाई में जाएगा कमर के साइड में, और एक इंच हमारा बेल्ट के लिए जाएगा। बेल्ट में हम सिलाई करेंगे, बेल्ट वाला जैसे बना रहे हैं। अगर आप बेल्ट वाला नहीं बना रहे, सिंपल बना रहे तो आपको सिंपली एक इंच प्लस करना है। तो यहाँ पर मैं दो इंच प्लस कर रही हूँ। और उसके बाद में आप साइड से हमें, और साइड से भी हमें हल्का सा आप लगभग हाफ इंच के मार्जिन से बढ़ा लीजिएगा। तो इस तरीके से हमें साइड के लिए बढ़ाना है, क्योंकि हम डॉट्स वगैरह बनाते हैं, हाई हुक में भी हमारा हाफ इंच तक जाता है, तो हाफ हाफ इंच आपको बढ़ा के लेना है साइड से। और आप देखिए यहाँ पर गले की विड्थ तो हमने ढाई इंच रख लेनी है, और गले की लेंथ आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। यहाँ पर मैं सिक्स इंच का गला बना रही हूँ, तो साढ़े छः इंच पर मार्किंग किया है। आपका जितना भी है आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम आर्मोल की साइड में गहराई देंगे, आप पौने इंच पे, पौने एक इंच पर या फिर हाफ इंच तक अंदर तक गहराई आप यहाँ पर लगा सकते हैं। नहीं तो जो है हमारे जो आर्मोल है, बाजू का जो आर्मोल जॉइंट होता है ना, उसमें जो झोल आता है फिर।
और अब देखिए एक इंच हम छोड़ देंगे तुरपाई के लिए और उसके ऊपर से हमें यहाँ पर मार्किंग करना है बेल्ट के लिए। तो ये हो जाएगा चार इंच पर हमारा बेल्ट। बटन पट्टी की तरफ़ से चार इंच लेना है और साइड की तरफ़ से इस तरफ़ से हमें एक इंच छोड़ करके तीन इंच लेना है, यानी कि एक इंच आपको घटाना है। इधर चार लिया था, उधर तीन लिया। फिर उसके बाद में हम यहाँ पर इस तरीके से देखिए सीधी लाइन खींचते हुए अब जो है इसे सीधा नहीं ले जाना है, जो चार इंच पर मार्किंग किया है हमने उसी में हम मिला देंगे। तो देखिए अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप इस तरीके से blouse ki cutting करेंगे तो आपका blouse जो है बिल्कुल परफेक्ट बन के आएगा, क्योंकि blouse अगर blouse ki cutting परफेक्ट नहीं है तो फिर आपका blouse जो है सिलाई आप कितना भी फिनिशिंग से करेंगे तो आपका blouse जो है परफेक्ट नहीं बनेगा। तो थर्टी सिक्स size के लिए आपको ऐसे ही मेज़रमेंट लेना है। और और भी आप किसी भी size की blouse ki cutting सीखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। ऑलरेडी अपने मैंने चैनल पर डाल रखी है बहुत सी वीडियो। तो देखिए इस साइड से हम तीन इंच पर मार्किंग करेंगे और थर्टी फोर size के लिए जो डॉट हम यहाँ पर लगाएँगे, थर्टी सिक्स size का है ये, तो थर्टी सिक्स size के लिए आपको फोर इंच यहाँ से लेना है। बाई चांस थर्टी सिक्स से कम है, थर्टी टू या फिर थर्टी फोर size के लिए तो आप साढ़े तीन इंच पर मार्किंग कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से हम मार्किंग कर लेंगे। यहाँ पर दोनों साइड में हम रब कर लेंगे। और ये देखिए जैसे कि स्लीव्स हैं, स्लीव्स की अगर हम कटिंग करेंगे यहाँ पर तो देखिए अब यहाँ पर थोड़ा सा कम है हमारा कपड़ा, इसका जो लंबाई है वो कम है, तो हमें यहाँ पर जॉइंट लगाना होगा। तो जॉइंट जब हम लगा लेंगे उसके बाद में ही हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। लंबाई बाजू की तो वैसे तो लंबाई तो ठीक है, लेकिन इसका जो शेप हम देंगे जॉइंट करने के बाद देंगे तो ज़्यादा परफेक्ट आपकी स्लीव जो है कटेंगी। और उसके बाद में ये जो वेस्ट कपड़ा है बचा है उसमें हम गले की पाइपिंग निकाल लेंगे। तीन पट्टियाँ हम काट लेंगे जिससे कि कम नहीं पड़े बाद में। और उसके बाद में देखिए यहाँ पर मैं बटन पट्टी का भी कपड़ा कट कर लेती हूँ और आप कांस पट्टी का भी बना लें, कट कर लें। तो यहाँ पर सारे पार्ट्स हमारे कट हो चुके हैं। डोरी मैं लगाऊँगी नहीं क्योंकि थोड़ा हैवी size है तो डोरी हम नहीं लगाएँगे।
तो आप दूसरे कपड़े की भी डोरी यहाँ पर लगा।